हेलो ओटाकुस, तो आज हम jujutsu Kaisen 0 Movie को एक्सप्लेन करने वाले हैं, जो कि अपने एनिमे की एक साल पहले की स्टोरी है, जिसे आप प्रीक्वल भी मान सकते हैं। और वहीं यदि आप चाहते हैं कि मैं इसका एनिमे भी एक्सप्लेन करूं तो आप इस वीडियो पे अच्छा रिस्पॉन्स दिखाएं, तब जाके ही मैं इसका एनिमे भी एक्सप्लेन कर दूंगा। और यदि आप उसकी वीडियो मिस आउट नहीं करना चाहते तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सो बिना किसी देरी के let this video started.
You open my eyes, and I'm ready to go. Take me into
कहानी के स्टार्ट में हमें अपने मेन प्रोटैगनिस्ट यूता को दिखाया जाता है, जिसे स्कूल के कुछ लड़के बुली कर रहे होते हैं और तभी एक कर्स आकर उन सबको अलमारी में ले जाती है और उनका काम तमाम कर देती है। इस इंसिडेंट के चलते ही jujutsu Kaisen के लीडर गोजो को ऑर्डर देते हैं यूता का काम तमाम करने के लिए, जिस पर गोजो कहता है कि यूता तो अभी जस्ट 16 साल का एक बच्चा है, तो उसे एक मौका दिया जाए। और इसलिए वो लीडर से कहता है कि क्यों ना वो यूता को जुजुत्सु हाई स्कूल अटेंड करने दे। जिसके बाद हमें यूता को एक बंद कमरे में दिखाया जाता है, जहां पर गोजो उसे एक टूटी हुई नाइफ दिखा के पूछता है कि क्या ये नाइफ उसकी है। तो यूता बताता है कि उसने इस नाइफ से खुद को मारने की कोशिश की थी, पर रीका ने उसे ऐसा नहीं करने दिया। तो गोजो कहता है कि क्यों ना वो आज से उसके साथ जुजुत्सु हाई स्कूल चले, जिस पर यूता साफ-साफ इनकार कर देता है क्योंकि वो नहीं चाहता कि उसकी वजह से अब और कोई भी इंजर्ड हो। तो गोजो कहता है कि उसके पास जो कर्स एनर्जी है वो लोगों की हेल्प करने के लिए भी काम आ सकती है, इसलिए गोजो उसे सजेस्ट करता है कि वो खुद को ऐसा ट्रेंड कर ले ताकि वो इस कर्स एनर्जी का यूज कर कर लोगों की जान बचा सके, जिस पर यूता एग्री कर गया होता है। इसके बाद हमें क्लासरूम में गोजो को दिखाया जाता है, जो कि स्टूडेंट्स को बताता है कि एक नया ट्रांसफर स्टूडेंट आया है, जिस पर कोई भी एक्साइटेड नहीं लग रहा होता। इसी बीच यूता क्लासरूम में आता है और उसकी एंट्री होते साथ ही सबके रोंगटे खड़े हो गए होते हैं, क्योंकि यूता के साथ एक स्पेशल ग्रेड का कर्स होता है, जिसे देखते साथ ही सारे उस पर अटैक कर देते हैं। तभी गोजो कहता है कि जापान में हर साल हजारों लोग गायब हो जाते हैं, जिनके पीछे कर्सेस का हाथ होता है और कुछ कर्स लोगों के द्वारा कंट्रोल किए जाते हैं। वहीं पर एक कर्स को दूसरे कर्स से ही खत्म किया जा सकता है और जुजुत्सु हाई में यही करना सिखाया जाता है। साथ ही वो स्टूडेंट से कहता है कि क्यों ना अब वो लोग यूता से पीछे हट जाएं। इसी बीच हमें देखने के लिए मिलता है कि रीका अपीयर होकर उन स्टूडेंट्स के ऊपर अटैक करती है, क्योंकि वो नहीं चाहती कि वो लोग अपने यूता को बुली करें। तभी हमें छह साल पहले का सीन दिखाया जाता है, जब रीका यूता के बर्थडे पर उसे एक एंगेजमेंट रिंग देती है, ताकि जब वो लोग बड़े हों तो एक दूसरे से शादी कर कर हमेशा साथ रहें।
जिसके बाद हमें रीका का एक्सीडेंट दिखाया जाता है, जिसमें वो मारी जाती है और इसके बाद से ही वो अपने यूता के साथ एक कर्स एनर्जी बनकर जुड़ गई होती है। वहीं प्रेजेंट टाइम में गोजो ये सारी बात स्टूडेंट को बताते हुए कहता है कि यदि वो लोग यूता को परेशान करेंगे तो रीका उन्हें नहीं छोड़ेगी और इसके बाद वो सारे स्टूडेंट का इंट्रोडक्शन देता है, जहां पर माकी जो कि एक कर्स स्टूल यूजर होती है, दूसरे नंबर पे तोगा जो कि एक कर्स स्पीच यूजर होता है और तीसरे पे पांडा जो कि एक बीस्ट होता है। और वहीं अब फर्स्ट ईयर में चार स्टूडेंट हो गए होते हैं, इसलिए गोजो उन्हें दो दो के पेयर में बांट देता है, जहां पर अपना यूता माकी के साथ मिलकर प्रैक्टिस करेगा। इसलिए गोजो यूता और माकी को अपने साथ स्कूल लेके जाता है, जहां से दो बच्चे गायब हो गए होते हैं और इनके पीछे कर्सेस का हाथ होता है। तो माकी बताती है कि कर्सेस स्कूल और हॉस्पिटल में ही ज्यादा पाए जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर सबसे ज्यादा नेगेटिव एनर्जी होती है और इसके चलते ही कर्सेस का जन्म होता है। इसी बीच गोजो कुछ मंत्र का यूज करता है और एक वेल तैयार करता है, जो कि बेसिकली एक बैरियर होता है जिससे कर्स बाहर नहीं आ सकते और बाहरी दुनिया ये नहीं देख सकती कि अंदर क्या चल रहा होता है। वहीं गोजो जैसे ही वेल के बाहर जाता है तभी कर्सेस उनके ऊपर अटैक करने आ गए होते हैं, जिसे देखकर यूता डर गया होता है। तो माकी उसे बताती है कि जो कर्स जितना कमजोर होता है वो उतने ही बड़े ग्रुप के साथ नजर आता है और ये बोलते साथ ही वो एक ब्लो में सारे कर्सेस का काम तमाम कर देती है। जिसके बाद वो दोनों बिल्डिंग के अंदर चले गए होते हैं बच्चों को ढूंढने के लिए, जहां पर यूता अभी भी काफी ज्यादा डरा हुआ रहता है। वहीं माकी यूता से पूछती है कि वो कौन से ग्रेड में है, क्योंकि जुजुत्सु सॉसर को ग्रेड वन से लेके ग्रेड फोर तक में रैंक किया जाता है। जिस पर यूता कह रहा होता है कि वो तो जस्ट नया नया ही ज्वाइन किया हुआ है, इसलिए वो अभी काफी नीचे रैंक में होगा और वो अपनी स्टूडेंट आईडी माकी को दिखा देता है, जहां पर माकी ये देखकर काफी ज्यादा शौक रहती है कि नया स्टूडेंट होने के बावजूद भी यूता एक स्पेशल ग्रेड का सॉर्सरर बन चुका है। इसी बीच एक काफी बड़ा कर्स आकर उनके ऊपर अटैक कर देता है, जिस कर्स के ऊपर माकी अटैक करने वाली होती है पर उसका वेपन बाहर ही गिर गया होता है और वो कर्स यूता और माकी दोनों को ही खा लेता है। वहीं कर्स के पेट में माकी काफी ज्यादा फ्रस्ट्रेट हो रही होती है, क्योंकि अपने वेपन की हेल्प के बिना वो यहाँ से बाहर नहीं निकल सकती। वहीं पर उन्हें वो दो बच्चे मिल गए होते हैं जिनकी तलाश में वो लोग यहाँ पर आए हुए होते हैं और उन्हें देखकर यूता खुश हो ही रहा होता है। तो माकी बताती है कि भले ही वो बच्चे अभी जिंदा हों बट वो बच्चे कर्ज हो चुके हैं, इसलिए वो ज्यादा टाइम तक कर जिंदा नहीं रह पाएंगे। और तभी माकी तुरंत ही जमीन में गिर गई होती है, क्योंकि वो भी कर्ज के चपेट में आ गई होती है और ये सब देखकर यूता काफी ज्यादा डर गया होता है। इसलिए माकी यूता से पूछती है कि वो जुजुत्सु हाई क्यों ज्वाइन किया था, जिस पर यूता बता रहा होता है कि वो नहीं चाहता है कि उसकी वजह से कभी और कोई मारा जाए, साथ ही वो ना ही कभी अकेला रहना चाहता है और वो लोगों की हेल्प करना चाहता है। जिस पर माकी कह रही होती है तो क्यों ना वो अभी से ये काम स्टार्ट करे और वो कंटिन्यू कर्सेस को मिटाते जाए और लोगों की हेल्प करे, क्योंकि जुजुत्सु हाई में वो लोग इसीलिए आते हैं ताकि वो कर्सेस को मिटाकर लोगों की हेल्प कर सकें। जिन बातों को सुनकर यूता रिंग को पहनता है और रीका से हेल्प मांगता है, जहां पर उसके हेल्प मांगते साथ ही रीका अपीयर होती है और कर्सेस का काम तमाम करना स्टार्ट कर देती है। वहीं जैसे ही कर्स मारा जाता है तो यूता माकी और बच्चों को लेकर सेफली बाहर आ गया होता है, इसलिए गोजो माकी और बच्चों को हॉस्पिटल में एडमिट करवाता है और वहीं पर यूता एक पेशेंट को देखता है और अपने पास्ट को याद करने लग गया होता है, जहां पर जब वो हॉस्पिटल में एडमिट रहता है तो उसे पहली बार रीका वहां पर मिली होती है और इसके बाद से ही उनकी काफी अच्छी दोस्ती हो गई होती है, जहां पर वो दोनों एक दूसरे के साथ काफी ज्यादा टाइम स्पेंड करने लग गए होते हैं और तब से ही उन लोगों ने डिसाइड कर लिया होता है कि वो लोग हमेशा साथ में ही रहेंगे। जिन बातों को सोचकर यूता गोजो से पूछ रहा होता है कि क्या ऐसा भी तो हो सकता है ना कि रीका ने उसे कर्ज न किया हो बल्कि उसने रीका को कर्ज किया हो, जिस पर गोजो कह रहा होता है कि यहाँ पर ऐसा कोई भी कर्ज नहीं है जो कि लव से ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो। जिन बातों को सुनकर यूता कह रहा होता है कि अब वो अपना गोल डिसाइड कर चुका है कि वो रीका को इस कर्ज से मुक्त करके रहेगा। इसलिए गोजो यूता को एक किटाना देते हुए कह रहा होता है कि रीका जैसे पावरफुल कर्ज से मुक्ति पाना इतना आसान नहीं होता और इसके लिए हजारों तरीके होते हैं, बट वहीं स्कूल में उसने एक रिंग की हेल्प से रीका को समन किया था और यदि उसी टेक्निक का यूज कर कर यदि वो रीका के कर्ज को किसी वेपन में ट्रांसफर कर पाया तो वो रीका को मुक्ति दिला पाएगा, बट ऐसा करने के लिए उसे पहले वेपन में मास्टरी हासिल करनी होगी। इसलिए यूता माकी के साथ मिलकर ट्रेनिंग में लग गया होता है। वहीं ट्रेनिंग करते हुए यूता को अब तीन मंथ हो गए होते हैं और वो स्वॉर्ड फाइटिंग में काफी अच्छा हो गया होता है। इसी बीच वहां पर गोजो आता है जो कि तोगा को उसका मिशन देता है और साथ में सपोर्ट करने के लिए यूता को उसके साथ जाने के लिए कहता है। पर जाने के पहले गोजो उसे कहता है कि वो लड़ते हुए रीका को बाहर ना निकाले, क्योंकि यदि रीका बाहर आकर अनकंट्रोल हो गई तो वो इसको संभाल नहीं पाएंगे और इसके चलते ही उनके लीडर गोजो और यहाँ तक करके यूता को भी मारने का ऑर्डर दे देंगे। जिसके बाद यूता और तोगा डेस्टिनेशन में पहुंच गए होते हैं, जहां पर तोगा अपने लिए थ्रोट मेडिसिन लेकर आता है और इसके बाद वो लोग कर्स को एक्सरसाइज करने के लिए अंदर चले गए होते हैं, जहां पर छोटे छोटे काफी सारे कर्स मिलकर काफी बड़ा सा बवंडर बना देते हैं। इस चीज को देखकर तोगा अपनी कर्स स्पीच का यूज कर कर एक ही झटके में सारे कर्सेस का काम तमाम कर देता है, पर ऐसा करने के बाद उसका गला बैठ गया होता है। जिसके बाद वो लोग जब बाहर जाने की कोशिश करते हैं तो वेल ओपन ही नहीं हुआ होता और इसी बीच एक कर्स आकर उनके ऊपर अटैक कर देता है, जिसे देखकर तोगा अपनी कर्स स्पीच का यूज कर कर उसके ऊपर अटैक करता है, बट गला खराब होने के चलते ही वो कर्ज का कुछ नहीं बिगाड़ पाता। इस चीज को देखकर यूता तोगा को सेफ जगह पर लेके जाता है, पर ऐसा करते हुए वो तोगा की मेडिसिन को जमीन पे ही गिरा देता है। वहीं तोगा अकेले ही कर्ज से निपटने के लिए जा रहा होता है तो यूता उसकी हेल्प करने की बात कर रहा होता है, इसलिए वो अपनी कटाना में कर्स एनर्जी का यूज कर कर अटैक करने के लिए आगे बढ़ गया होता है। बट उसका अटैक इतना पावरफुल नहीं होता कि इससे कर्स को कोई नुकसान हो, इसलिए यूता को समझ में आ गया होता है कि तोगा ही इस कर्स को मार सकता है, इसलिए वो तोगा की मेडिसिन उठाकर उसे तोगा के पास फेंक देता है, जिसे कैच कर कर तोगा तुरंत ही उस मेडिसिन को पी लेता है और पीने के बाद अपनी कर्स एनर्जी का यूज कर कर उस कर्स का काम तमाम कर देता है। जिसके बाद हमें गोजो को दिखाया जाता है जो कि उसी लोकेशन में पहुंच गया होता है जहां पर कर्स ने उसके स्टूडेंट के ऊपर अटैक किया होता है और research करने के बाद उसे पता चलता है कि इन सब के पीछे एक गेटो नाम का बंदा होता है जो कि उसके साथ ही जुजुत्सु हाई में पढ़ा करता था और वो सबसे बुरा कर्स यूजर है क्योंकि उसने अपने कर्स एनर्जी का यूज कर कर काफी सारे इनोसेंट लोगों को मारा होता है। वहीं ये सारी बातें गोजो जब प्रिंसिपल को बताता है तो पहले तो प्रिंसिपल इस पे यकीन नहीं करता, पर इसी बीच जब गेटो अपनी टीम के साथ जुजुत्सु हाई पहुंच गया होता है तो प्रिंसिपल को इस पर यकीन हो गया होता है। वहीं पर गेटो यूता के पास जाकर उसे इन्फ्लुएंस करने की कोशिश कर रहा होता है और उसे अपनी टीम में आने के लिए कह रहा होता है, पर साथ ही वो माकी की इंसल्ट कर देता है क्योंकि माकी के पास कोई भी पावर नहीं होती। इस चीज को सुनकर अपना यूता काफी गुस्से में आ गया होता है और वो गेटो की टीम ज्वाइन करने से मना कर देता है। इस बात को सुनकर गेटो कह रहा होता है कि वो यहाँ पर उसके दोस्त और उसकी इंसल्ट करने नहीं आया था। तो गोजो आकर उससे पूछता है कि यदि वो उनकी इंसल्ट करने नहीं आया था तो वो यहाँ पर करने क्या आया है, जिस पर गेटो कह रहा होता है कि वो उन लोगों को यहाँ पर सिर्फ ये बताने आया है कि वो 24 दिसंबर को जुजुत्सु हाई के साथ वॉर करना चाहता है। जिस पर गोजो कह रहा होता है कि वो आज उसे यहाँ से जिंदा ही नहीं जाने देगा। जिस पर गेटो बता रहा होता है कि उसने अपने कर्सेस यहाँ पर उसके स्टूडेंट के ऊपर छोड़ दी हैं, इसलिए यदि आज उसे यहाँ पर कुछ भी हुआ तो उसके स्टूडेंट भी नहीं बचेंगे। जिन बातों के चलते ही गोजो गेटो को वहां से सेफली जाने देता है। जिसके बाद हमें गोजो का पास दिखाया जाता है जहां पर गोजो और गेटो काफी अच्छे दोस्त होते हैं, पर वहीं पर गोजो अच्छाई के साथ में होता है और गेटो बुराई के साथ में होता है, जिसके चलते ही गेटो अपने अलग ही रास्ते में चले गया होता है। जहां पर गोजो गेटो को मारना भी चाहता था, पर एक अच्छे दोस्त होने के नाते वो ऐसा नहीं कर पाता। जिसके बाद हमें 24 दिसंबर का दिन दिखाया जाता है जहां पर गेटो अपनी टीम से कह रहा होता है कि यदि वो लोग सीधे सॉर्सरर से जाकर लड़ेंगे तो उनके जीतने के चांसेस काफी ज्यादा कम है, बट वहीं पर यदि उसने यूता को मारकर रीका को अपने कब्जे में ले लिया तो उनके जीतने के चांसेस 99% बढ़ जाएंगे। और इसके चलते ही गेतो डिसाइड करता है कि वो यूता को मारने के लिए जुजुत्सु हाई जाएगा और बाकी सारी टीम गोजो और उसके टीचर्स को फाइट में उलझा कर रखेगी। जिसके बाद हमें जुजुत्सु हाई में माकी और यूता को दिखाया जाता है, जहां पर माकी बता रही होती है कि गेतो ने उसे पावरलेस इसीलिए कहा क्योंकि वो बिना अपने ग्लासेस के ना ही कर्सेस को देख सकती है और ना ही कर्स टूल के बिना कर्स से फाइट कर सकती है। तभी हमें दिखाया जाता है कि गेतो जुजुत्सु हाई में पहुंच गया होता है और अपने स्पेल का यूज कर कर वहां पर वेल क्रिएट कर देता है। अदर साइड हमें गोजो को दिखाया जाता है जिसे इन सब चीजों का अंदाजा लग गया होता है, इसलिए वो पांडा और तोगा को पकड़ता है और उन्हें टेलीपोर्ट कर कर जुजुत्सु हाई भेज देता है। वहीं जुजुत्सु हाई में माकी गेतो से फाइट करती है, पर गेतो उसकी कंडीशन काफी ज्यादा खराब कर देता है। तभी वहां पर पांडा आता है जो कि गेतो से काफी कड़ी टक्कर ले रहा होता है और वहीं पर तोगा आकर उसकी हेल्प करता है और वो लोग गेतो की हालत खराब कर देते हैं। वहीं पर जब उन्हें लग रहा होता है कि गेतो का काम खराब हो चुका है, पर इसी बीच गेतो वहां पर आता है और उन तीनों की कंडीशन ही खराब कर देता है। वहीं इन सब चीजों को देखकर यूता वहां पर आता है और जब वो देखता है कि उनके सारे फ्रेंड बुरी तरीके से इंजर्ड हो गए हैं, इस चीज को देखकर वो काफी ज्यादा गुस्से में आ गया होता है और तुरंत ही रीका को समन कर लेता है। जिसके बाद यूता रीका की हेल्प से सबसे पहले अपने फ्रेंड को सेव करता है और उन्हें हील करने लग गया होता है, जहां पर रीका को लग रहा होता है कि यूता माकी को पसंद करने लग गया है, पर यूता उसे बताता है कि ऐसा नहीं है और वो गलतफहमी का शिकार है, बल्कि यहाँ पर कोई उसका दुश्मन है तो वो गेतो है। इस बात को सुनकर रीका कह रही होती है यदि गेतो उसका दुश्मन है तो वो लोग उसे नहीं छोड़ेंगे। अदर साइड सिटी में हमें गोजो को दिखाया जाता है जो कि गेतो के बंदों से फाइट कर रहा होता है और उसे वापस जुजुत्सु हाई में जाना होता है। इसके चलते ही वो उन बंदों की काफी अच्छी खासी कुटाई कर रहा होता है। वहीं जुजुत्सु हाई में गेतो और यूता के बीच में काफी कड़ी टक्कर हो रही होती है। वहीं पर जब यूता अपनी कर्स एनर्जी का यूज कटाने के ऊपर करता है और गेतो के ऊपर अटैक करता है तो ऐसा करते हुए उसके कटाने के टुकड़े टुकड़े हो गए होते हैं। इसीलिए यूता अपनी कर्स एनर्जी का यूज कर कर उसके ऊपर पंचेस बरसाना स्टार्ट कर देता है, जिससे गेटो की कंडीशन काफी खराब हो गई होती है। इसलिए अब गेतो के पास कोई ऑप्शन नहीं बचा होता और वो अपने स्पेशल ग्रेड की कर्स को यूज करने लग गया होता है ताकि वो यूता को मार सके। यहाँ पर यूता को समझ में आ गया होता है कि ये उसका आखिरी मोमेंट भी हो सकता है, इसलिए वो रीका से कन्फेस करता है कि वो उससे काफी ज्यादा प्यार करता है और एक आखिरी बार वो उसे अपनी पूरी ताकत का यूज करने दे, क्योंकि इसके बाद वो लोग हमेशा साथ में ही रहेंगे, चाहे इसके लिए उसे मरना ही क्यों ना पड़े। जिन बातों को सुनकर रीका चिल्ला के कह रही होती है कि वो भी उससे काफी ज्यादा प्यार करती है और इसके बाद उसकी तीसरी आंखें खुल गई होती है और वो काफी पावरफुल अटैक करने लग गई होती है, जहां पर केतो भी काफी पावरफुल अटैक करता है, बट रीका और यूता के पावर के सामने उसकी पावर काफी फीकी पड़ गई होती है और वहां पर काफी बड़ा ब्लास्ट होता है, जिस ब्लास्ट के चलते ही गेतो मरते मरते बचता है। और इसी बीच वहां पर गोजो पहुंच गया होता है, जो कि गेतो से पूछता है कि यदि वो चाहता तो उसके स्टूडेंट को मार भी सकता था, पर उसने ऐसा क्यों नहीं किया। जिस पर गेतो कह रहा होता है कि वो भी जुजुत्सु हाई से ही पढ़ा हुआ है। साथ ही साथ गेतो सिर्फ लीडरों से नफरत करता है, ना कि वहां के स्टूडेंट से, इसलिए वो चाहकर भी उनके स्टूडेंट को नहीं मार पाया। जिन बातों को सुनकर गोजो कहता है कि वो उससे कुछ सीक्रेट बात कहना चाहता है और मूवी में हमें उनकी बातों को दिखाया नहीं गया और वहीं पर गोजो गेतो को जिंदा छोड़ देता है। जिसके बाद हमें अपनी टीम को दिखाया जाता है जो कि सही सलामत रहती है और वहीं पर यूता उठकर रीका से मिलने जाता है। वहीं पर रीका वापस से अपने ह्यूमन फॉर्म में आ गई होती है। इस चीज को देखकर गोजो उनसे कह रहा होता है कि उसने यूता की फैमिली के ऊपर research कर कर ये पाया कि यूता की फैमिली एक सॉसरर थी, जिसके चलते ही रीका ने यूता को नहीं बल्कि यूता ने रीका को कर्स कर दिया था। और वहीं पर जब रीका का एक्सीडेंट हुआ था तो इस ट्रॉमा से यूता बाहर नहीं निकल पाया था और उसने रीका को कर्स कर दिया था। इस इन सब बातों को सुनकर यूता रोने लग गया होता है क्योंकि उसे लगता है कि उसने इतने सालों से रीका को एक कर्स बना के रखा हुआ था। जिस पर रीका कह रही होती है कि ये तो काफी अच्छी बात है क्योंकि उसे काफी ज्यादा टाइम मिला यूता के साथ साथ रहने के लिए, जिसके चलते ही वो काफी ज्यादा खुश है। जिसके बाद रीका अपने यूता को गुड बाय बोलती है और वो डिसअपियर हो गई होती है। इन सब के बाद लास्ट में हमें गोजो को दिखाया जाता है जो कि यूता को उसकी स्टूडेंट आईडी देता है जो कि उसे गेतो ने दी होती है और गेतो ही उसका इकलौता दोस्त होता है। जिसके बाद यूता अपनी टीम के साथ मिशन के लिए निकल गया होता है और इसके साथ ही यहीं पर इस कहानी की हैप्पी एंडिंग होती है। सो गाइस, यही थी आज की वीडियो और ये वीडियो आपको कहीं से भी पसंद आ गई हो तो आप इस वीडियो पे लाइक, comment और चैनल को सब्सक्राइब कर कर अपना सपोर्ट हमें जरूर दिखाएं। सो ओटाकुस, अगली मुलाकात आपसे जल्दी होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.